दोस्तों, अगर आप अमेज़ॉन पे सेलर हो तो मैं आज आपको कुछ ऐसी बातें बताऊंगा जो आपको नहीं करनी है। अगर आप वो गलतियां करोगे तो आपका अकाउंट सस्पेंड हो जाएगा। और कुछ गलतियां तो ऐसी हैं कि आप जानबूझकर नहीं करते हो, आपको पता भी नहीं होता कि आप वो गलतियां कर रहे हो। सडनली आपके पास एक मेल आ जाता है कि आपका अकाउंट सस्पेंड कर दिया गया है, और वो गलती ऐसी होती है कि उससे आपका अकाउंट दोबारा रिकवर भी नहीं हो सकता। तो दोस्तों, इन सारी गलतियों के बारे में बताऊंगा जो आपको नहीं करनी है। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नीचे बेल आइकन का बटन है दबा दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपके पास ऑर्डर्स आ रहे हैं तो आपको खुद से ऑर्डर कैंसिल कभी नहीं करने हैं, जैसा कि आप सबको पता ही है। इससे भी आपका अकाउंट सस्पेंड हो जाता है। आपको लेट ऑर्डर्स नहीं देने हैं, इससे भी आपका अकाउंट सस्पेंड हो जाता है अगर आप ज़्यादा लेट ऑर्डर्स दोगे तो। आपको कॉपी प्रोडक्ट्स नहीं बेचने हैं, फेक प्रोडक्ट्स नहीं बेचने हैं, इससे भी आपका अकाउंट सस्पेंड हो जाता है। सेलर कैंसलेशन से और लेट डिस्पैच से अगर आपने खुद ऑर्डर कैंसिल किए या ऑर्डर लेट दिया, ज़्यादा बार आप ऐसा कर रहे हो तो इससे अकाउंट सस्पेंड हो जाता है, लेकिन रिकवर भी हो जाता है। लेकिन अगर आप फेक प्रोडक्ट बेच रहे हो उससे आपका अकाउंट कभी रिकवर नहीं होता। और एक और चीज़, आपको मल्टीपल अकाउंट नहीं बनाने। भाई आप लोग सोचते हो ना कि यार तीन चार अकाउंट बना लेंगे और वही सेम प्रोडक्ट हम सब पे लगा देंगे, आपके प्रोडक्ट की विजिबिलिटी बढ़ जाएगी। दोस्तों, ये गलती कभी भूल से भी कर मत देना। अमेज़ॉन की स्ट्रिक्ट पॉलिसी है कि एक यूज़र को एक ही अकाउंट यूज़ करना है। अब अमेज़ॉन के एल्गोरिदम को कैसे पता चलता है? उसका एल्गोरिदम इतना स्ट्रांग है भाई, आप एक कंप्यूटर पे अगर ज़्यादा अकाउंट लॉगिन करोगे तो आपका मल्टीपल अकाउंट में आ जाएगा। आपको कभी साइबर कैफ़े का यूज़ नहीं करना। भाई सपोज़ करो आप कहीं बाहर जाते हो प्रिंट आउट निकालने के लिए, आपने साइबर कैफ़े में जाकर अपना अकाउंट लॉगिन कर लिया। अब हो सकता है उसी कंप्यूटर के थ्रू कितनों ने वहाँ पे अकाउंट लॉगिन किया होगा, तो उनका जो वाईफाई होता है, उनका जो कंप्यूटर होता है, उसका आईपी एड्रेस होता है। तो अमेज़ॉन उस आईपी एड्रेस को ट्रैक करता है कि इस आईपी एड्रेस से इतने अकाउंट लॉगिन हुए हैं, उन सबको वो एक ही यूज़र मान लेगा। तो वो ये देखेगा कि इस आईपी एड्रेस से इसने अकाउंट लॉगिन किया है, तो आपका मल्टीपल यूज़र में आ जाएगा, आपका अकाउंट सस्पेंड कर देगा वो। तो कभी भी साइबर कैफ़े यूज़ मत करो, किसी और के कंप्यूटर पे अपना अमेज़ॉन अकाउंट कभी लॉगिन मत करो। अपने अमेज़ॉन अकाउंट के लिए एक ही वाईफाई कनेक्शन रखो, एक ही कंप्यूटर या लैपटॉप रखो। किसी और को भी अपने कंप्यूटर या लैपटॉप पे उसका अमेज़ॉन अकाउंट लॉगिन मत करने दो, क्योंकि अमेज़ॉन ये सब देख लेता है। ये बहुत ही स्ट्रिक्ट पॉलिसी है। मल्टीपल अकाउंट आपको कभी नहीं रखने, आपको एक ही अकाउंट चलाना है। अगर आपका इस रीज़न से, मल्टीपल अकाउंट के रीज़न से अकाउंट सस्पेंड होता है तो वो रिकवर नहीं होगा, अमेज़ॉन उसको रिकवर नहीं करेगा, आप फिर अमेज़ॉन पे सेल नहीं कर सकते। सेलर कैंसिलेशन से और लेट प्रोडक्ट देने से आपका अकाउंट एक बार तो रिकवर हो जाएगा, लेकिन फेक प्रोडक्ट की पॉलिसी से और ये मल्टीपल यूज़र की पॉलिसी से आपका अमेज़ॉन अकाउंट रिकवर नहीं होगा। आप कभी भी अपनी आईडी से दोबारा अमेज़ॉन पे सेल नहीं कर पाओगे। तो इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना है। आपका अच्छा खासा चलता हुआ बिजनेस एकदम ख़त्म हो सकता है अमेज़ॉन पे। तो दोस्तों ये थी मेरी वीडियो की अमेज़ॉन पे अकाउंट सस्पेंड कैसे हो सकते हैं, ये सारी गलतियां आपको नहीं करनी है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और मेरे चैनल को फिर से कह रहा हूँ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में किसी और नए फ्रेश टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।